दाऊद इब्राहिम को कौन नहीं जानता? दाऊद इब्राहिम एक ऐसा आदमी है जिसके ऊपर ना जाने कितनी ही बॉलीवुड फ़िल्में बन चुकी हैं और उसके पीछे पूरी दुनिया की पुलिस पड़ी हुई है। जहाँ उसको कई बार देखा गया है और उसके बारे में हर दूसरे दिन हमें कोई ना कोई नई खबर सुनने को मिलती है, वही दाऊद इब्राहिम के साथ वाली भी हमेशा खबरों में देखने को मिलते हैं। और यही वजह है कि दाऊद इब्राहिम से ताल्लुकात रखने वाले हर एक आदमी को एक बहुत बड़ा क्रिमिनल माना जाता है। लेकिन अगर उनके साथियों के किसी एक लेडी गैंगस्टर का नाम सामने आता है तो वो है रेशमा। reshma memon एक ऐसी लेडी गैंगस्टर के तौर पर मशहूर हुई जिसे अलग अलग crime के लिए जाना जाता है। reshma memon दरअसल टाइगर मेमो की बीवी थी और शुरुआत में उसे क्राइम और गैंगस्टर के किसी भी काम से कोई लेना देना नहीं था। लेकिन समय के साथ उसने अपने पति का साथ दिया और ऐसे terrorist activities में अपने पति को मदद करने लगी। ये कपल दरअसल 1993 के सबसे बड़े और सबसे खतरनाक बॉम्ब ब्लास्ट के पीछे प्राइम सस्पेक्ट के तौर पर भी जाने जाते हैं। reshma memon अपने खौफ के लिए पूरे मुंबई में मशहूर थी और ब्लैक फ्राइडे जैसे खतरनाक terrorist activity के पीछे भी दरअसल reshma memon ही थी। उसका खौफ और उसका कहर इतना ज़्यादा था कि मुंबई पुलिस ने दरअसल उसके बारे में किसी को इंफॉर्मेशन देने के लिए पच्चीस हज़ार का कैश प्राइस रखा था। लेकिन इसके बाद भी बहुत कम लोग reshma memon के बारे में जानकारी देने के लिए पुलिस के पास आते थे। उसे इंटरपोल ने भी रेड कॉर्नर नोटिस इश्यू कर दिया था। ये कपल reshma memon और टाइगर मेमो एक साथ दाऊद इब्राहिम के बहुत कामों में उसका साथ देते थे और ये भी माना जाता था कि दरअसल reshma memon al Qaeda और लश्कर तोयबा जैसे खतरनाक टेररिस्ट एलिमेंट से भी ताल्लुकात रखती है। reshma memon इतनी बड़े बड़े crime के पीछे मशहूर थी, लेकिन मुंबई बॉम्ब ब्लास्ट के बाद उसका खौफ और उसका डर बहुत ज्यादा फैल गया। बॉम्ब ब्लास्ट के बाद से ही रेशमा और टाइगर दोनों ही मुंबई पुलिस की लिस्ट में सबसे ऊपर है, लेकिन आज तक reshma memon को पुलिस पकड़ नहीं पाई है और उसका ठिकाना कहाँ है और उसका अलग प्लान क्या है ये कोई नहीं जानता। ऐसे बड़े और मशहूर गैंगस्टर की कहानियों में रेशमा महमूद सबसे हटकर सामने आती है, क्योंकि इसके बारे में मुंबई पुलिस अभी तक बहुत कम जानती है। तो क्या लगता है आपको, क्या Kgf Chapter 3 में हमें किसी ऐसे ही गैंगस्टर के बारे में देखने को मिलेगा? ऐसी कहानियां हमें बहुत देखने को मिलती हैं और इस फिल्म के लिए लोगों के बीच भारी एक्साइटमेंट और जोश देखने को मिल रहा था। अब ये फिल्म जब भी थिएटर्स में आएगी क्या धमाका होगा ये तो फिल्म के रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा। अब हम तो इस फिल्म को देखने के लिए काफी एक्साइटेड हैं और आप, आप एक्साइटेड हैं या नहीं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और फिल्मी दुनिया से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Bollygrad Studios को।